Hey everyone, welcome back to the channel. जल्दी से ज्वाइन हो जाइए आप लोग, देन हम लोग स्टार्ट करते हैं। जल्दी से ज्वाइन हो जाओ और शेयर कर देना वीडियो को और बच्चों के साथ, ताकि और भी बच्चे जो है वो ज्वाइन हो जाएं। आज हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा 2021 वाला जो सेशन था उसमें आ सकते हैं। अभी एग्ज़ाम कब होना है, कैसे होना है, ये सारी अपडेट्स मैं आप लोगों को दे दूंगा, क्योंकि अभी इसके रिगार्डिंग कोई अपडेट नहीं आई है, ठीक है। क्योंकि एग्ज़ाम पोस्टपोन हुआ है कोविड की वजह से, देखते हैं अब एग्ज़ाम कब होता है, लेकिन जैसे भी होगा मैं आपको अपडेट कर दूंगा, ठीक है। चलो, हेलो अदिति, हेलो, थोड़ा सा वेट करते हैं हम लोग। एक hello Vivek, hello, hello Gaurav, एक बार बता दो मुझे कि साउंड क्लियर है मेरी कि नहीं, जो साउंड है वो क्लियर है या नहीं। Okay, love from Delhi, yes, okay Aditi, okay okay. चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास, ठीक है। काफ़ी बच्चे ज्वाइन हो चुके हैं। तो यहाँ पे जैसे हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following can be made into crystal, इनमें से किसको हम लोग क्रिस्टल में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पर है बैक्टीरियम है, अमीबा है, वायरस है या फिर कि स्पर्म है। जल्दी से जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, आप लोग बताओ जल्दी से, जल्दी बताइए। आर्यन कह रहे हैं ए होगा यानी कि बैक्टीरियम होगा, और विवेक कह रहे हैं कि बी होगा। और बच्चे, और बच्चे बताइए जल्दी से। इसका आंसर हमारा ए होगा, ठीक है, इसका आंसर ए होगा, बैक्टीरियम। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारा कहता है chromosomes are made up of, chromosomes हमारे किस चीज़ के बने होते हैं, क्रोमोसोम्स हमारे किस चीज़ के बने होते हैं। ऑप्शन है आपका डीएनए है, प्रोटीन है, सी ऑप्शन है डीएनए एंड प्रोटीन, और डी ऑप्शन है आरएनए। किस चीज़ का बना होता है जल्दी से बताओ।
काजल राठौर कहती हैं C, DNA and protein. Anyone? Anyone? B protein, DNA. तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो है आपका सी, यानी कि डीएनए और प्रोटीन से मिलके बना होता है। क्रोमोसोम्स जो है वो डीएनए एंड प्रोटीन दोनों से मिलके बना होता है, ठीक है, ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है plasmolysis in a plant cell क्या इज डिफाइंड एज। प्लाज्मोलाइसिस को हम लोग किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं? हमारे पास यहाँ पे चार ऑप्शन है, ठीक है, चार ऑप्शन है, चारों में से यहाँ पे कौन सा होगा देखिए मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे है आपका पहला कि ब्रेकडाउन या फिर कि breakdown of plasma membrane in hypotonic medium, जो ब्रेक प्लाज्मा मेम्ब्रेन का ब्रेकडाउन हो जाता है हाइपोटोनिक मीडियम में। बी ऑप्शन है shrinkage of cytoplasm in hypertonic medium, hypertonic medium में श्रिंकेज हो जाता है। सी कहता है श्रिंकेज ऑफ न्यूक्लियोप्लाज्म, न्यूक्लियोप्लाज्म जो है उसका श्रिंकेज हो जाता है। या फिर कि डी कहता है नन ऑफ these, इसमें से कोई सा भी नहीं। अदिति कहती हैं सी। बेटा इसका आंसर होगा आपका बी होगा, ठीक है, श्रिंकेज हो जाता है साइटोप्लाज्म का हाइपरटोनिक मीडियम में, है ना, तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर देख लो। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा कहता है which of the following are covered by a single membrane. इनमें से कौन सा जो है वो सिंगल मेम्ब्रेन से कवर्ड होता है? आपके पास ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया, बी ऑप्शन है वैक्यूओल, थर्ड है लाइसोसोम और फोर्थ है प्लास्टिड। जल्दी बताओ इसका आंसर बताइए जल्दी से, क्या होगा? माइटोकॉन्ड्रिया होगा, वैक्यूल होगा, लाइसोसोम होगा या फिर के प्लास्टिड होगा? तो बच्चों इसका आंसर जो है ना वो वैक्यूल है, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है, है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव पे चलते हैं। आज हम वैसे भी कुछ ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे, लगभग फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन है हमारे आज, है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव हमारा कहता है यहाँ पे कि which cell organelle plays a crucial role in detoxifying many poisonous, so many poisons and drugs in cell. किसी भी सेल के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल ये ऑर्गेनेल प्ले करती है डिटॉक्सीफाई करने में पॉइजन्स को, है ना, बहुत सारे पॉइजन्स को। इसका आंसर क्या होगा? आपके पास ऑप्शन है गोल्गी अपैरेटस, बी है लाइसोसोम, सी है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और डी है वैक्यूल। इसका आंसर क्या होगा जल्दी बताओ।
सी ऑप्शन बता रहे हैं आर्यन भी C option, Raj Yadav C, Riya C, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, तीनों बच्चों का बिल्कुल सही आंसर है, यानी कि smooth endoplasmic reticulum is the correct answer. Come to question number six. Question number six हमें यहाँ पे कहता है the protein and lipids essential for building cell membrane. Protein और लिपिड जो सेल मेम्ब्रेन को बिल्डअप करते हैं वो मैन्युफैक्चर कहाँ पर होते हैं, कहाँ पर वो मैन्युफैक्चर होते हैं? आपके पास ऑप्शन है आर ई आर है rough endoplasmic reticulum, B option है गोल्गी अपैरेटस, सी है प्लाज्मा मेम्ब्रेन और डी है माइटोकॉन्ड्रिया। जल्दी से बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताओ। ए बी सी या फिर कि डी? फास्ट। सी कह रही हैं Aditi Thakur, C plasma membrane, A Sachin Kumar, Sachin Kumar के नाम से जो बच्चा है अदिति, सी, सी ठीक है, सी प्लाज्मा मेम्ब्रेन नहीं, यहाँ पे ए ऑप्शन होगा, यानी कि rough endoplasmic reticulum is the correct answer. ठीक, आर ई आर में क्या होता है, प्रोटीन और लिपिड का जो है सिंथेसिस होता है, जो कि सेल मेम्ब्रेन जब हमारी डैमेज हो जाती है तो उसको ठीक करने के लिए। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, undefined nuclear region of prokaryotic is known as. अगर अनडिफाइंड न्यूक्लियर रीजन होता है प्रोकैरियोट का तो उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ क्या होगा इसका। Undefined nuclear region of prokaryotes is known as. Raj Yadav D, Riya Sharma D, very good, D होगा, न्यूक्लियोइड कहते हैं, ठीक है, न्यूक्लियोइड डी होगा, न्यूक्लियस नहीं होता है, न्यूक्लियोइड होता है। अगर न्यूक्लियर रीजन अनडिफाइंड है या फिर कि नॉट डिफाइंड है तो हम लोग उसको कहते हैं न्यूक्लियोइड। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट है आपका। क्वेश्चन नंबर एट में आपको कहता है the cell organelle involve in forming complex sugar from single simple sugar. वह ऑर्गेनेल जो कि कॉम्प्लेक्स शुगर बनाती है सिंपल शुगर से, उसको हम लोग क्या कहते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं, राइबोसोम कहते हैं, प्लास्टिड कहते हैं या फिर कि गोल्गी अपैरेटस कहते हैं। जल्दी से आंसर चाहिए, जल्दी से आंसर चाहिए, बताओ क्या कहते हैं हम लोग।
प्लास्टिड, प्लास्टिड कह रहे हैं। और कोई ऑप्शन सी? सभी बच्चों का ऑप्शन प्लास्टिड है। बी, भवेश पांडे बी कह रहे हैं। और कोई बच्चा? सब बी। ध्यान से सोचो इसका आंसर जल्दी से, ऐसे काम नहीं चलेगा। आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा होगा ना, जल्दी से बताओ। इसका आंसर होगा हमारा गोल्गी अपैरेटस, यानी कि जो डी ऑप्शन है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है, डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। ये फिफ्थ चैप्टर के क्वेश्चन है और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपका कहता है which out of the following is not a function of vacuole. इनमें से कौन सा जो है वो वैक्यूल का फंक्शन नहीं है? ऑप्शन ए है स्टोरेज, ऑप्शन बी है providing turgidity and rigidity to the cell, ये टर्जिडिटी और रिजिडिटी प्रोवाइड करता है। ऑप्शन सी है आपका वेस्ट एक्सक्रीशन में मदद करता है, और डी ऑप्शन है आपका लोकोमोशन। ठीक है, इन चारों में से जो है वो कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, जल्दी से बताओ। यानी कि इनमें से कौन सा जो है वो वैक्यूल का फंक्शन नहीं है, वैक्यूल का फंक्शन नहीं है। तो वैक्यूल का फंक्शन जो है वो लोकोमोशन नहीं है, यानी कि लोकोमोशन नहीं करता। ठीक है, तो यहाँ पे बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक, क्वेश्चन नंबर टेन पे हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा कहता है amoeba acquires its food through a process. Amoeba जो है इस प्रोसेस के जरिए अपना फूड एक्वायर करता है, प्राप्त करता है। ऑप्शन है आपके पास एक्सोसाइटोसिस, बी ऑप्शन है एंडोसाइटोसिस, और सी है प्लाज्मोलाइसिस, और डी है exocytosis and endocytosis both. Vivek Kumar कह रहे हैं बी पक्का सर, और कोई? तो बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ठीक है, नो डाउट बी जो है वो आपका करेक्ट आंसर है। ठीक है, एंडोसाइटोसिस के जरिए क्या करता है अमीबा जो है अपना फूड एक्वायर करता है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका कहता है the cell of which one of these is not made up of cellulose. इसमें से किसकी जो सेल हो, सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की नहीं बनी होती है? ऑप्शन है बैक्टीरिया, हाइड्रिला, मैंगो ट्री और कैक्टस। आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से बताओ कौन सा आंसर होगा।
ए, सचिन कुमार ए कह रहे हैं bacteria, Raj Yadav C, A, Sejal A, ठीक है, वेरी गुड। ए जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है, bacteria is the correct answer. बाकी यहाँ पे तीनों के तीनों जो होते हैं हाइड्रिला, मैंगो ट्री और कैक्टस, इन तीनों की जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है, बस बैक्टीरिया की जो सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की नहीं बनी होती, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आपका, इसमें बोला गया है organelle, organelle other than nucleus containing DNA, है ना, ऐसा ऑर्गेनेल न्यूक्लियस के अलावा जिसके अंदर डीएनए होता है। आपके पास है ए, बी, सी और डी ऑप्शन है, जल्दी से बताओ क्या होगा। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होगा, गोल्गी अपैरेटस होगा, माइटोकॉन्ड्रिया होगा या फिर कि लाइसोसोम होगा। फास्ट, ऐसा ऑर्गेनेल बताना है जिसके अंदर, ठीक है, ऐसा ऑर्गेनेल बताना है जिसके अंदर डीएनए होता है, तो इसका होगा आपका mitochondria is the correct answer, C is the correct answer, ठीक है। Sanjay Singh very good, Sachin very good, Aryan बहुत अच्छे, माइटोकॉन्ड्रिया। ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है। Kitchen of the cell, kitchen of the cell हम लोग किसे कहते हैं? Kitchen of the cell, first kitchen of the cell किसे कहा जाता है, जल्दी बताओ। माइटोकॉन्ड्रिया को, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को, क्लोरोप्लास्ट को, ये क्लोरो है सी एच एल, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट है, और डी है हमारा Golgi apparatus. Riya Sharma C, Sanjay Singh C, Pathshala academy very good C, ठीक है, सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है, यानी कि क्लोरोप्लास्ट को किचन ऑफ द सेल कहा जाएगा। अगर बेटा power house of the cell पूछा होता तो यहाँ पे क्या ऑप्शन होता हमारा, माइटोकॉन्ड्रिया करेक्ट आंसर होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका, इसमें बोला है lipid molecules in the cell are synthesized by, जो लिपिड मॉलिक्यूल होता है सेल के अंदर वो किसके द्वारा सिंथेसाइज किया जाता है, किसके द्वारा सिंथेसाइज किया जाता है, जल्दी बताओ। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर के रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या फिर के गोल्गी अपैरेटस या फिर के प्लास्टिड, किसके द्वारा? पाठशाला एकेडमी ए कह रहे हैं, और, और कोई? Aryan R E R C ज, अ, सचिन बी कह रहे हैं। बेटा इसका आंसर जो है Raj Yadav, Riya Sharma very good, A होगा, ठीक है, ए जो है इसका करेक्ट आंसर है, smooth endoplasmic reticulum is the correct answer.
Come to question number 15। Question number 15 है आपका, cell arises from pre existing cell. Cell जो है वो पहले की सेल से अराइज हुई है, ये स्टेटमेंट किसने कही थी? हैकल ने, वर्चो ने, हुक ने या शिल्डेन ने? किसने कहा था ये? जल्दी बताओ क्या होगा इसका option. Riya Sharma B, okay okay, Mahi craft B, very good, Pathshala academy B, Aryan B, बहुत अच्छे, सभी बच्चों का सही आंसर है, इसका बी होगा, वर्चो ने कहा था। Next question number 16, question number 16 हमारा कहता है the only cell organelle seen in prokaryotic cell. कौन सी ऐसी सेल ऑर्गेनेल जो कि खाली प्रोकैरियोटिक सेल में देखी जाती है? आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से बताइए इन चारों में जो है वो करेक्ट आंसर कौन सा होगा। माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, प्लास्टिडिया, लाइसोसोम, जल्दी बताओ। ए नहीं, ए नहीं होगा बेटा, इसका आंसर होगा बी, राइबोसोम। ठीक है, राइबोसोम आंसर होगा इसका, 16 का बी। क्वेश्चन नंबर 17 है, ऑर्गेनेल विदाउट सेल मेम्ब्रेन। एक ऑर्गेनेल बताना है जो बिना सेल मेम्ब्रेन के होता है। ठीक है, आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से बताओ, चार ऑप्शन है, जल्दी से बताओ। Ribosome, Golgi apparatus, chloroplast, nucleus. Pathshala academy A, Raj Yadav A, anyone और कोई? अनिल डी। इसका सही ऑप्शन जो है वो ए है, राइबोसोम। ये राइबोसोम एक ऐसा ऑर्गेनेल है जिसपे सेल मेम्ब्रेन नहीं होती है। Question number 18, lysosome arises from. Lysosome कहाँ से अराइज हुए? लाइसोसोम कहाँ से अराइज हुए हैं? क्या ऑप्शन होगा इसका? आपके पास ऑप्शन चार हैं, जल्दी बताओ। अनिल कह रहे हैं डी, एनीवन? प्रेरणा रंजन बी, और कोई? Raj Yadav B, Prerna and Raj Yadav very good, B option इसका करेक्ट आंसर होगा, Golgi apparatus. Next is question number 19 है, which of the following tissue has dead cell. इसमें से कौन से टिश्यू के जो होते हैं डेड सेल होते हैं? पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और एपिथेलियल टिश्यू। इसमें से कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट आंसर होगा? बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है। सचिन कुमार कह रहे हैं बी, और कोई?
एनीवन? पाठशाला एकेडमी कह रहे हैं A, Raj Yadav B, Prerna Ranjan D. Anyone? Raj Yadav and Anil, very good, B option है स्क्लेरेनकाइमा। ठीक है, sclerenchyma is the correct answer. Question number twenty है आपका, कहता है girth of stem increases due to, जो गर्थ है, मोटाई है किसी भी तने की, वो किसकी वजह से बढ़ती है? एपिकल, लेटरल, इंटरकैलरी या फिर के वर्टिकल। चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से आंसर बताओ इसका, क्या आंसर होगा इसका? अनिल कह रहे हैं B, Pathshala academy B, Priya, Prerna Ranjan C, Riya B. ठीक है, इसका भी बच्चों बी आंसर है, आर्यन वेरी गुड। ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, लेटरल मेरिस्टेम होगा। ठीक है, lateral. Next is question number twenty one है, which cell does not have perforated cell wall. इसमें से कौन सी सेल के जो है परफोरेटेड सेल वॉल नहीं होती है? तो इसका ऑप्शन है आपके पास चार है, ट्रेशिड्स है, कंपेनियन सेल है, सीव ट्यूब्स है या फिर के वेसल है। जल्दी बताओ क्या होगा इसका answer. B, Sachin Kumar, Raj Yadav B, very good, companion cell is the correct answer. Question number twenty two है आपका। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू कहता है intestine absorb the digested food material. Intestine क्या करती है, जो भी डाइजेस्टेड मटेरियल होती है उनको एब्जॉर्ब करती है, फूड हमारा जो होता है। What type of epithelial cells are responsible for that, और जो एब्जॉर्प्शन के लिए कौन सा सेल जो होता है एपिथेलियल सेल या टिश्यू रिस्पॉन्सिबल होता है। आपके पास चार ऑप्शन है। उसका कहने का मतलब ये है कि जो हमारी इंटेस्टाइन होती है उसके अंदर कौन सी टिश्यूज होती हैं, तो आपके पास चार ऑप्शन है। ठीक है, stratified squamous epithelium, columnar, spindle fibre या फिर कि क्यूबॉइडल एपिथेलियम। चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी से बता दो। कॉलमनर बी, बी के लिए आर एम माही, अनिल, प्रेरणा, ठीक है, very good, B is the correct answer, columnar epithelium होता है। ठीक है, बी हमारा करेक्ट आंसर है, बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, बी सही है। क्वेश्चन नंबर आपका है twenty three, meristematic tissue in a plant are. Meristematic tissue जो होती है प्लांट के अंदर वो कहाँ पर होती है? Sorry, meristematic tissue in plant are क्या होती है? लोकलाइज्ड एंड परमानेंट, लोकलाइज्ड होती है, परमानेंट होती है, मतलब वो कहीं से हिलेगी डुलेगी नहीं। No limited, low, no certain region, मतलब उसका कोई सर्टेन रीजन नहीं होता। लोकलाइज्ड एंड डिवाइडिंग सेल होती है, या फिर कि ग्रोइंग इन वॉल्यूम, या फिर कि वो बढ़ती रहती है। क्या ऑप्शन होगा इसका?
देखो लोकलाइज्ड होती है और डिवाइडिंग सेल होती है। मेरिस्मेटिक की बात करोगे तो लोकलाइज्ड होगी, dividing. Kajal Pawar very good, ठीक है, बहुत अच्छे। सी ऑप्शन जो करेक्ट आंसर है। S W Lucky very good बेटा, सी ऑप्शन, बहुत अच्छे। चलो आगे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर 24 है, which is not a function of epidermis. इसमें से एपिडर्मिस का फंक्शन कौन सा नहीं होता है? कौन सा इसमें से एपिडर्मिस का फंक्शन नहीं है? Anand sir student C, Prerna Ranjan C, Kajal Pawar C, anyone anyone? ठीक है, वेरी गुड बेटा, सी जो है करेक्ट आंसर है, conduction of water is the correct answer. ठीक है, ये एपिडर्मिस का फंक्शन नहीं होता है, बाकी तीनों के तीनों जो है एपिडर्मिस के फंक्शन होते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है, cartilage is not found in. Cartilage कहाँ नहीं पाई जाती है? कार्टिलेज जो होती है सॉफ्ट बोन होती है, वो कहाँ नहीं पाई जाती है, है ना? आपका ऑप्शन है नोज, ईयर, किडनी और लैरिंक्स। आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से बताओ कहाँ नहीं पाई जाएगी। नोज के अंदर होती है, ठीक है, C option, C option, Kajal Pawar, S W Lucky, Saroj Devi D और D C, Riya Sharma C. C वाले बच्चों का बिल्कुल सही है, यानी कि जो किडनी है वो करेक्ट आंसर है। नोज में भी होती है, ईयर में भी होती है, लैरिंक्स में भी होती है, ठीक है, तीनों जगह पे ये क्रिस्पी हड्डी होती है या कार्टिलेज भी होती है हमारी, उसी को हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट बोन, है ना, और किडनी में नहीं, तो यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 26 है, fat are stored in human body. जो फैट होता है वो स्टोर्ड होता है ह्यूमन बॉडी में, है ना। फैट जो होता है ह्यूमन बॉडी में स्टोर होता है किस फॉर्म में? Cuboidal epithelium, adipose tissue, bone या कार्टिलेज। चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी बताओ। चार ऑप्शन है आपके पास, जल्दी बताओ इसका क्या होगा। Fat are stored in human body, human body के अंदर फैट स्टोर होता है किस रूप में? S W Lucky B, Mahi art craft B, Kajal Pawar, Prerna Ranjan, सभी बच्चों का ठीक है, बी ऑप्शन है एडिपोज टिश्यू। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, बहुत अच्छे। Saroj Devi very good. Next is question number 27। Question number 27 हमारा कहता है bone matrix is rich in. Bone matrix के अंदर क्या रिच होता है, मतलब क्या सबसे ज्यादा होता है? फ्लोराइड एंड कैल्शियम होता है, कैल्शियम एंड फास्फोरस होता है, कैल्शियम एंड पोटेशियम होता है, या फास्फोरस एंड पोटेशियम होता है। इसमें से क्या आंसर होगा, जल्दी बताओ।
Riya Sharma B, Kajal Pawar B, Mahi craft A, और कोई, और कोई बताएगा? देखो जो हमारी हड्डी होती है उसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है, तो यहाँ पे ऑप्शन है बी, तो जिसने भी बी बोला है वो करेक्ट आंसर है, यानी हमारा कैल्शियम और फॉस्फोरस सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, बी हमारा करेक्ट आंसर है, है ना। ऐसे क्वेश्चंस पे आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे है contractile protein are found in, contractile protein हमारा कहाँ पाया जाता है? आपका ऑप्शन है ए बोन्स, बी है ब्लड, सी है मसल्स और डी है कार्टिलेज। कहाँ पाया जाएगा? Kajal Pawar B, Riya Sharma okay, कहाँ पाया जाएगा जल्दी बताओ। कार्टिलेज प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? सॉरी, कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? इसमें आपका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ठीक है, मसल्स में पाया जाता है, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 29 है, nervous tissue is not found in, nervous tissue जो है वो कहाँ नहीं पाया जाता? नर्वस टिश्यू जो है वो कहाँ नहीं पाया जाता, जल्दी से बताओ। Very good Aryan, Prerna Ranjan, Anil, Kajal Pawar, S W Lucky, very good, सभी का ऑप्शन सही है सी, यानी कि टेंडन, ठीक है। ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स में पाया जाएगा, टेंडन में नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर हम लोग 30 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 30 कहता है nerve cell does not contain, nerve cell के अंदर क्या नहीं होता है? नर्व सेल के अंदर क्या नहीं होता है, जल्दी से बताओ। नर्व सेल के अंदर axon, dend, nerve ending, tendon या डेंड्राइट। देखो एक्सन भी होगा, नर्व एंडिंग भी होगी, डेंड्राइट भी होगा, तो टेंडन नहीं होगा, तो सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर है। S W Lucky, Riya Sharma, very good, ठीक है, सी जो है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 31 है, the dead element present in the phloem is, जो डेड एलिमेंट्स होते हैं फ्लोएम के अंदर उसे हम लोग क्या कहते हैं, बताओ जल्दी। आपके पास ऑप्शन है कंपेनियन सेल कहते हैं, फ्लोएम फाइबर कहते हैं, फ्लोएम पैरेन्काइमा कहते हैं, सीव ट्यूब्स कहते हैं। सभी बच्चों का बी आ रहा है, Kajal Pawar, S W Lucky, B option, Krishna Y T B option, ठीक है, वेरी गुड।
आ, सरोज देवी बी, बहुत अच्छे, फ्लोएम फाइबर कहते हैं, बहुत अच्छे, phloem fibre. Question number 32 है आपका, कहता है which of the following does not lose their nucleus at maturity. इनमें से कौन सा जो है मैच्योर होने पे अपना न्यूक्लियस लूज नहीं करता। चार ऑप्शन है आपके पास, आपकी स्क्रीन पे है चार ऑप्शन, जल्दी से बताओ क्या ऑप्शन क्या होगा इसका सही आंसर। कृष्णा वाइटी कहते हैं ए, और कोई बच्चा? इसमें से कौन है जो मैच्योर होने पर अपना न्यूक्लियस जो है वो लूज नहीं करता? अमान हुसैन ए कहते हैं, अनिल ए, ए रिया शर्मा कहती शायद ए, बहुत अच्छे, ए जो है सही आंसर है, कंपेनियन सेल, बहुत अच्छे है ना, companion cell is the correct answer. Next is in desert plant rate of water loss get reduced due to the presence of. जो डेजर्ट प्लांट होते हैं उसके अंदर जो पानी लूज होता है वो कम होता है, है ना, क्योंकि डेजर्ट प्लांट क्या होते हैं, वो कैक्टस वगैरह होते हैं और उनके ऊपर एक कोटिंग होती है, तो वो किसकी वजह से होती है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, क्यूटिकल कहते हैं। ए करेक्ट आंसर है, ठीक है, बहुत अच्छे, सबका सही है, ए करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 34 है, पैरेन्काइमा आर, पैरेन्काइमा इसमें से क्या होता है, जल्दी से बताओ, आपके पास चार ऑप्शन है। पैरेन्काइमा इनमें से क्या होता है? Relatively unspecified and thin walled, मतलब अनस्पेसिफाइड होता है और थिन वॉल होती है, थिक वॉल होती है और स्पेशलाइज होता है, या लिग्निफाइड होता है, या नन ऑफ दिस होगा। अनिल कह रहे हैं ए, रिया शर्मा ए, काजल पवार ए, तो जो बच्चे ए बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही आंसर है। Saroj Devi A, very good, ठीक है, relatively unspecified and thin walled. Question number 35 कहता है flexibility in plants due to, जो प्लांट्स के अंदर फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो किस चीज़ की वजह से होती है? प्लांट के अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो किस वजह से होती है? A Prerna Ranjan A, Kajal Pawar A, S W Lucky A, Sahil Ansari A, Aryan D, ठीक है, A option is the correct answer, यानी कि collenchyma is the correct answer. Now come to question number 36। Question number 36 हमारा कहता है cork cell are made up of impervious to water, impervious to water and gases by the presence of. जो कॉर्क सेल होती है वो इम्परवियस होती है वाटर की और गैसेस की, किसकी वजह से, है ना, मतलब वाटर को और गैसेस को आर पार नहीं जाने देती, किसकी वजह से? सुबेरिन, काजल पवार, सबसे पहले आंसर काजल का है, सबसे पहले आंसर काजल का, सुबेरिन, वेरी गुड। सी जो है ये करेक्ट आंसर है, ठीक है, सुबेरिन, बहुत अच्छे। क्वेश्चन नंबर 37 कहता है the water conducting tissue, Anil thank you, water conducting tissue generally present in gymnosperm. जो वाटर कंडक्टिंग टिश्यू होता है जिम्नोस्पर्म में उसे हम लोग क्या कहते हैं? वाटर कंडक्टिंग टिश्यू जो होता है जिम्नोस्पर्म में उसे क्या कहा जाता है? वेसल कहा जाता है, सीव ट्यूब कहा जाता है, ट्रेशिट्स कहा जाता है या जाइलम फाइबर कहा जाता है? प्रेरणा रंजन सी कहती हैं। एस ओ एस सी की क्लासेस भी टाइम आने तो स्टार्ट कर दूंगा। अभी एडमिशन मतलब अभी आप लोग सिलेबस से तैयारी करते रहो, बाकी जब टाइम आएगा तो उसकी भी तैयारी करा दी जाएगी। तो इसका जो सी ऑप्शन है वो बहुत सही आंसर है, ठीक है। अनिल का भी आंसर ठीक है और प्रेरणा रंजन का भी बेटा आपका भी आंसर ठीक है, बहुत अच्छे। रिया बहुत अच्छे, माही आपका भी ठीक है, है ना। चलो क्वेश्चन नंबर हम लोग 38 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 कहता है which among the following produce seed, इनमें से कौन सा जो है वो सीड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, जल्दी से बताओ। मैथ्स के लिए मैं वीडियोस वगैरह डाल दूंगा, ठीक है, रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे वो आपको काफ़ी हेल्प करेंगे। हाँ बिल्कुल काजल, मैथ्स की आपको वीडियोस मिल जाएंगी। इसका क्या होगा, कौन सा इनमें से होता है जो सीड प्रोड्यूस करता है? डी ऑप्शन बोल रहे हैं बच्चे, अमन हुसैन और लक्की और अरमान, माही, सभी का डी ऑप्शन है, ठीक है, बहुत अच्छे। डी जो है gymnosperm is the correct answer. Question number 39 है which one is a true fish, इनमें से कौन सी जो है वो ट्रू फिश होती है, ठीक है, जल्दी से बताओ इनमें से कौन सी जो है वो ट्रू फिश होती है। थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन हो सकता है आपके लिए, है ना। इनमें से कौन सी जो होती है वो ट्रू फिश होती है। एसओएससी स्टेम के लिए आप इसको नहीं तैयार कर सकते बिकॉज ये जो है ना ये, अ, उसमें एसओएससी का जो स्टेम का नाइन्थ का पेपर आएगा बेटा, उसमें आप लोगों का ना एंट्रेंस के लिए उसमें आपको एट्थ क्लास का पूछा जाएगा, तो आप इसको नहीं कर सकते हो। इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, डॉग फिश। याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है, ठीक है, डॉग फिश। क्वेश्चन नंबर 40 है आपका, कहता है which among the following is exclusively marine, इनमें से कौन सा जो है वो एक्सक्लूसिवली मेराइन है, ठीक है, जल्दी से बताओ।
B option Prerna Ranjan, very good. Echinodermata is the correct answer, ठीक है, चलो बी है इसका। क्वेश्चन नंबर 41 है, हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम है, हम जल्दी से खत्म कर लेते हैं, क्वेश्चन काफी ज्यादा है। In the, in which group of animal coelom is filled with blood, इनमें से कौन से एनिमल का कोलम जो होता है वो ब्लड से फिल्ड होता है? ऑप्शन है आर्थ्रोपोडा, एनिलिडिया, नेमाटोडा या एकाइनोडर्मेटा। जल्दी बताओ जिसका कोलम ब्लड से फिल्ड होता है। Arthropoda is the correct answer, बहुत अच्छे काजल, बहुत बढ़िया बेटा, अमन बहुत, अमान हुसैन बहुत अच्छे, ए, ए होगा इसका, ठीक है, आर्थ्रोपोडा। क्वेश्चन नंबर 42 है आपका, एलिफेंटासिस जो होता, होता है, एलिफेंटासिस हाथी पांव की जो बीमारी होती है वो किसकी वजह से होती है? आपके पास चार ऑप्शन है, जल्दी से बताओ, चार ऑप्शन है। सर ये प्रिपरेशन वैसे हम एस ओ एस सी में भी हेल्प करेंगे ना, एडमिशन के रिगार्डिंग इलेवेंथ में, इलेवेंथ में आपको हेल्प नहीं कर, इलेवेंथ में आपका जो एडमिशन होगा उसमें टेंथ क्लास का पूछा जाएगा, है ना, उसमें टेंथ क्लास का पूछा जाएगा, तो इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इससे बेटा कोई मतलब नहीं है उसका। यहाँ पे वुचेरिया ए ऑप्शन प्रेरणा रंजन कह रही हैं, बहुत अच्छे। अगर आप नाइन्थ में तो अभी फिलहाल नाइन्थ पे आप ध्यान दो, ठीक है, जब टेंथ का, टेंथ में आप आओगे तो मैं तैयारी आपको कराऊंगा एस ओ एस सी एंट्रेंस की, चिंता मत करो। सभी का ए ऑप्शन है और ए जो है वो करेक्ट आंसर है। वो क्वेश्चन नंबर 43 पे चलते हैं हम लोग। Pteridophyta do not have, pteridophyta के अंदर क्या नहीं होता है? टेरिडोफाइटा के अंदर क्या नहीं होता है? रूट, स्टेम, फ्लावर्स या लीव्स? काजल पवार कहती हैं सी, अमान हुसैन सी। और कोई? मेरे पास लास्ट ईयर का पेपर है, मैंने आपको वीडियो में दे रखा है, आप उसे देख सकते हैं, उससे पहले का पेपर मेरे पास नहीं है। आपकी हमेशा हेल्प होती रहेगी एस ओ एस सी के रिगार्डिंग या किसी के भी रिगार्डिंग हो, और एस ओ एस सी की तैयारी हम तो बिल्कुल करेंगे। अभी आप लोग बस सिलेबस पे फोकस करो, है ना, बस सिलेबस पे फोकस करो, बाकी का हम लोग देख लेंगे अभी सारा, उसमें, अ, सेट की भी तैयारी करा दी जाएगी। अभी फिलहाल इसे करिए, साइंस खत्म हो जाए तो और सब्जेक्ट्स को हम लोग देखते हैं। इसका ऑप्शन होगा C is the correct answer, बहुत अच्छे, सभी बच्चों का लगभग ठीक है, जो फ्लावर्स है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 44 है आपका, identify a member of Porifera, इसमें से कौन सा मेंबर जो है वो पोरीफेरा का होता है? ऑप्शन है आपके पास चार, जल्दी से बताओ। अमान हुसैन कहते हैं ए, काजल पवार कहती हैं सी, और कोई?
सरोज देवी कहती हैं सी। बेटा इसका ए ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर है, स्पॉन्जिला। ठीक है, क्वेश्चन नंबर है 45 आपके पास, which is not an aquatic animal. इनमें से कौन सा जो है वो एक्वेटिक एनिमल नहीं है? इनमें से कौन सा जो है वो एक्वेटिक एनिमल नहीं है? हाइड्रा, जेलीफिश, कोरल और फिलेरिया। शिवम कुमार कहते हैं D, Aman Hussain D, Prerna Ranjan D, Kajal Pawar D. Very good, D is the correct answer, filaria. Question number 46, amphibians do not have the following. इनमें एम्फीबियंस के अंदर क्या नहीं होता है? Three chambered heart, gills of lungs, scales या म्यूकस ग्लैंड। इनमें से कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट है? जल्दी से बताओ। एम्फीबियंस के अंदर क्या नहीं होता है? A, three chambered heart, A, सभी बच्चे ए बता रहे हैं। अच्छा, आर्यन डी, और कोई? सरोज देवी ए। हर्षित, मैंने क्वेश्चन की वीडियो बना के दे रखी है, आप mvpp की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। ठीक है, इसका बेटा स्केल्स होगा, क्या नहीं होता है तो स्केल्स, because scales जो होता है वो फिशेस वगैरह में होता है। ठीक है, पाइसिस में होता है, तो यहाँ पे स्केल जो है वो करेक्ट आंसर होगा, सी। क्वेश्चन नंबर 47 है आपका। क्वेश्चन नंबर 47 कहता है who introduce the system of scientific nomenclature of organism. किसने साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर दिया था ऑर्गेनिज्म का? जल्दी से बताओ। Robert Whittaker, Carolus Linnaeus, Robert Hooke, Ernst Haeckel. क्या ऑप्शन होगा इसका? जल्दी बताइए, बस क्वेश्चन ओवर होने वाले हैं, अ, 7-8 क्वेश्चन और है बस, उसके बाद ओवर। इसका होगा B option, Carolus Linnaeus is the correct answer, B is the correct answer. Question number 48 देखते हैं। Two chambered heart occurs in. Two chambered heart जो होता है वो किसके अंदर होता है? आपके पास चार ऑप्शन है। टू चैम्बर्ड हार्ट किसके अंदर होता है? क्रोकोडाइल में होता है, फिश में होता है, एव्स में होता है या फिर एम्फीबियंस। अमान हुसैन कहते हैं बी, ठीक है। और कोई? सर कल मेरा फिजिकल एजुकेशन का पेपर है, प्लीज इंपॉर्टेंट बता दो। फिजिकल, फिजिकल एजुकेशन में इतनी टेंशन मत लो, वो एडिशनल सब्जेक्ट होता है। ठीक है, प्रेरणा रंजन कहती है बी, वेरी गुड बेटा, बी जो है करेक्ट आंसर है। देखो बेटा सिलेबस से बाहर का अगर आपको लग रहा है ना तो इसमें टेंशन मत लो, because एम, कोई भी अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है ना तो उसमें हमारा चाहे डिलीटेड पोर्शन हो चाहे ना हो तब भी आएगा, पूरा सिलेबस आता है, ठीक है, उसमें डिलीटेड से मतलब नहीं होता है, इस वजह से आपको उस हिसाब से तैयारी करनी है। क्वेश्चन नंबर 49 कहता है skeleton is made entirely of cartilage in, skeleton जो होता है वो पूरा का पूरा कार्टिलेज का बना होता है, मतलब सॉफ्ट बोन का बना होता है। चार ऑप्शन है आपके पास, शार्क में, ट्यूना फिश में, रोहू में, या फिर के नन ऑफ these में। जल्दी बताओ। ए काजल पवार कहती हैं, शिवम ए कहते हैं, और, और कोई? ए जो है करेक्ट आंसर है, shark is the correct answer. बहुत अच्छे काजल, ठीक है, A is the correct answer. Question number 50 है आपका, the book system nature was written by, ये बुक सिस्टम नेचर किसके द्वारा लिखा गया है, किसने लिखी है book? Linnaeus, Haeckel, Whittaker, Robert Brown. Mahi Craft कहते हैं ए, अमान हुसैन कहते हैं ए। सर mvpp का क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करा दीजिए। हाँ क्वेश्चन पेपर मैं करा दूँगा, ठीक है, टेंशन मतलब क्वेश्चन पेपर मैं कराऊँगा, लेकिन पहले हम तैयारी कर लें तब क्वेश्चन पेपर करेंगे। काजल पवार भी कहती है ए, बहुत अच्छे, ए जो है करेक्ट आंसर है, लीनियस आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर 51 कहता है real organs are absent in, इनमें से रियल ऑर्गन जो होता है वो किसके अंदर एब्सेंट होता है? ऑप्शन है मोलस्का, बी ऑप्शन है कॉलेंट्रेटा, सी है आर्थ्रोपोडा, डी है एकाइनोडर्मेटा। क्या आंसर होगा इसका? ये क्लास नाइन्थ का है, क्लास नाइन्थ का, ठीक है, चैप्टर नंबर 7। इसका आंसर होगा कॉलेंट्रेटा, ठीक है, बी ऑप्शन है कॉलेंट्रेटा। क्वेश्चन नंबर 52 है आपका, hard calcium carbonate structure are used as skeleton. जो हार्ड कैल्शियम कार्बोनेट का स्ट्रक्चर होता है उसको स्केलेटन के द्वारा, स्केलेटन की तरह इस्तेमाल किया जाता है, कंकाल की तरह इस्तेमाल किया जाता है, किसके द्वारा इस्तेमाल किया जाता है ये पूछा गया है आपसे, ठीक है। तो इसका क्या ऑप्शन होगा? एकाइनोडर्मेटा, प्रोटोकॉर्डेटा, आर्थ्रोपोडा या नेमाटोडा? Prerna Ranjan A, Kajal Pawar A, Shivam Kumar A, Mahi Craft A. बहुत अच्छे, A is the correct answer, A इसका करेक्ट आंसर है, बहुत अच्छे Kajal. Next is question number 53 है हमारा, in taxonomic hierarchy families come between. Taxonomic hierarchy में फैमिली जो है होती है किसके बीच में होती है, है ना, ये क्वेश्चन है आपके पास। इसका क्या आंसर होगा? क्लास एंड ऑर्डर है, ऑर्डर एंड जीनस है, जीनस एंड स्पीशीज है, या डिवीजन एंड क्लासेस है।
इसका होगा और क्या होगा इसका? बी है, order and genus is the correct answer. बहुत अच्छे, B correct answer. Question number 54 है, फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया था? फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया था? मॉर्गन, विटेकर, लीनियस या हैकल? बी, बहुत अच्छे, R Whittaker, R Whittaker. Question number 55 है आपका, well defined nucleus is absent in, किसके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस जो होता है वो एब्सेंट होता है? आपके पास ऑप्शन है blue green algae, diatoms, algae या ईस्ट। जल्दी बताओ क्वेश्चन नंबर 55 का आंसर फास्ट। इसका ऑप्शन ए, शिवम का कह ए, बहुत अच्छे, ए जो है Kajal Pawar, very good, A is the correct answer बेटा, A is the correct answer. Last question है हमारा, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन 56 है, the origin of species is written by, origin of species जो है वो किसके द्वारा लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई थी जल्दी बताओ। लीनियस, डार्विन, हैकल या विटेकर? बी, काजल पवार कहती हैं बी और रिया शर्मा कहती हैं ए। सर अगला पोर्शन फिजिक्स का होगा ना? हाँ बिल्कुल अगला पोर्शन फिजिक्स का होगा, ठीक है। और फिजिक्स का जहाँ तक है रिकॉर्डेड ही लेक्चर होगा, because उसमें क्वेश्चन कराने होंगे और लाइव में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकती है फिजिक्स में ना, तो बोर्ड में मैं आपके लिए वीडियोस अपलोड कर दूंगा। Sir when I get the PDF of this question, आप मुझे टेक्स्ट कर दीजिए, मेरा नंबर जो है चैनल के अबाउट सेक्शन में है, वहाँ से व्हाट्सएप नंबर लीजिए और वहाँ पे टेक्स्ट कर दीजिए कि सर मेरा नाम ये है, मैं मुझे पीडीएफ चाहिए, मैं आपको सेंड कर दूंगा और मैं, अ, उसमें भी डाल दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, है ना, तो आपको मैं डायरेक्टली सेंड कर दूंगा। इसका आंसर होगा Darwin is the correct answer. इसी के साथ हमारा, हमारी क्लास जो है वो ओवर हो जाती है। हमने सारे क्वेश्चंस लगभग 56 क्वेश्चन करे हैं, जिसमें हम लोगों ने कवर अप किया है चैप्टर नंबर 5 आपका, चैप्टर नंबर 6 और चैप्टर नंबर 7 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। तो बायोलॉजी का पोर्शन आज तो फिनिश हो गया। अब आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो। बाकी हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। आप लोग अच्छी तरीके से अपना तैयारी करते रहिए। ये तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करा दिए, आप अपने हिसाब से भी पढ़ते रहो। और बात रहती है कि आप लोगों को एक प्रॉब्लम होगी कि सर हम लोग मैट की तैयारी का, कहाँ से करें, मेंटल एबिलिटी टेस्ट की, तो चैनल पे प्लेलिस्ट है, है ना, I will explain you, uh, real organ बाद में, ठीक है, मैं आपको बाद में एक्सप्लेन कर दूंगा। देखिए मैट की हम लोग तैयार, आप लोगों को तैयारी करनी है तो कहाँ से करोगे, चैनल पे एस ओ एस सी के नाम से एक प्लेलिस्ट है, है ना, वहाँ पे जाओ और उसके अंदर अभिमन्यु टेस्ट सीरीज है, उससे आप लोग अपनी तैयारी कर सकते हो, है ना। और उसमें बहुत सारे पोर्शंस हैं ऐसे जो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, और साथ में एक और टेस्ट सीरीज है जो नई वाली है, उसमें भी आप लोग तैयारी कर सकते हो। All of you good night, take care.